आईए दोस्तो आज हम आपको ले करके चलते हैं हिम नगरी मुन्शारी में यहाँ पर को की सुन्दर्ता देखते ही बनती है आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब और सेयर जरूर कर दीजेगा तो सबसे पहला स्थान है जिसकी और हम आपको ले करके जा रहे हैं ट्राइबल हेरिटेज मुजियम यह ट्राइबल हेरिटेज मुजियम सेकड़ों वर्स पूर्व से चले आ रहे खाना बनाने के कृष्षिकारियों के और विविन तरर के उपकरणों से सजा हुआ है यहाँ को लाइबरेरी में बहुत सारी भुक्स एवेलेबल हैं जो यहां के ट्राइबल समाज की सौका समाज के बारे में हमको चीज़े बताती है यह मुजियम यहां के ही एक लोकल व्यक्ति पांगती जी के द्वारा बनाया गया है और इस पर इन्होंने बहुत रिसर्च और कि दूसरा इस्थान है डानाधार मंदिर यहां पर नंदा देवी माता का एक सुप्रसिद्ध मंदिर है जिस मंदिर को देखने बहुत दूर दूर से स्रद्धालू प्रतिवर्स आते हैं और यहां पर की छटा भी बहुत निराली है यह एक बन पंचायत में बना हुआ मंद बहुत सुन्दर और उत्कृष्ट केटेगरी का है पंचाचूली के सामने से दर्सन करवाता है आईए इसके बाद हम आपको ले करके चलते हैं इको पार्क यह एक महत्ती महत्वपूर्ण और मनोहर स्थान है इको पार्क जो मुन्शारी सहर से 8 किलोमेटर की दूरी पर मुन्शारी थल मार्ग पर पातल थौर नामक इस्थान पर स्थित है इस पार्क पर यात्रियों के विश्राम के लिए 10 इको हट बने हुए हैं साथ ही आप टेंट में रहने का लुथ को भी उठा सकते हैं इसके साथ ही यहाँ पर थौर नामक एक लाइबरेरी पर भी है जहाँ पर हिमालेन, जैव विवित्ता तथा अन्य चीजों से संबंदिक कई सारी किताबें रखी हुई हैं एक बहुत सुंदर इंटरप्रेशन सेंटर भी है जो आपको हिमालेन, फ्लोरा और फोना का ज्यान कराता है यहाँ पर बच्चों के मनोरंजन एवं ज्यान वर्धन के लिए बिभिन क्रिया का लाब भी हैं जैसे बर्मा ब्रिज, क्लाइंबिंग रोप, जूले, सरोवर, वाज टावर आदी कुल में लाकर यह हिस्तान आपकी चेतना एवं बुद्धी को रिफ्रेश कर देगा इस इको पार्क का निर्मान बन विभाग उतरागंड के द्वारा कराया गया था और इसका संरक्षण यवंग देखवाल मुन्शारी इको विकास समीति करती है जो इसको बहुत अच्छे से मेंटेन कर रही है मैं इसके लिए मुन्शारी इको विकास समीति के अध्यक्स श्री ब्रिजेश धरमसक्तू तथा उनकी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ दोस्तो यदि आप एडवेंचर के सौकीन हैं तो आपको खलिया टॉप को बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए यह स्थान समुधतल से लगबग 12,500 उचाई परिस्थित है जो ले से भी अधिक है वर्सारितु में इस बुग्याल पर जाना मानो स्वर्ग पहुँच जाना ही है क्योंकि सैक्णों प्रकार के फूलों से यह स्थान इस दौरान गुलजार रहता है खलिया टॉप से आप सैक्णों किलोमेटर दूर तक का 360 डिग्री व्यू देख सकते हैं यहां से पंचाचूली का दर्शन तो असीम आनंद की अनुभूती कराता है खलिया टॉप जाने के लिए इको पार्क के पास खलिया गेट से मात्र 6 किलोमेटर का मौडरेट ट्रेक करना पड़ता है लेकिन वहां पहुँचने पर आपकी सारी थकान फुर्र हो जाएगी वन विशराम भवन से मात्र 1.5 किलोमेटर का ट्रेक कर आप मैसर कुंड या महेश्वर कुंड पहुँच सकते हैं जो इस्थाने जनाता के लिए एक सेक्रेट ग्रूब भी है इस कुंड की पवित्ता के साथ कई किमवदंतियां भी जुड़ी हुई है यह ट्रेक भी आपको नई इस पूर्ती देने वाला साबित होगा इसके जल को यहां के लोगों के दोरा बहुत पवित्र माना जाता है और समय समय पर यहां पर दार्मी का नुस्ठान करने के लिए आते रहते हैं मोरू, खर्शू के पेड़ों से चारों और से घिरी हुई बहुत शान्त यह जील आप लोगों को प्रकृती के एक अलग ही समतकार से उबरू कराती है दोस्तों, ये है भारत का पहला लाइकेन गार्डन जो वन विवाग की रिशर्च विंग के द्वारा बनाया गया है यहां पर लगबग असी प्रजातियों के लाइकेन उपलब्ध हैं इस्थानिय बासा में इनको जूला या पत्थर के फूल कहा जाता है इनसे बिभिन परकार के मसाले, कपड़ों को रंगने के लिए डाईया, दवाईया, सनस्क्रीन लोशन आदी बनाये जाते हैं हैदराबादी बिर्यानी तो बिना लाइकेन के बनती ही नहीं मित्रो ये है भारत का दूसरा सबसे उँचा तथा उतराघंड का सबसे उँचा वाटरफॉल बिर्थी फॉल जिसकी उँचाई 418 फीट है यह जितना उँचा है उतना ही खुबसूरत भी वर्साकाल में तो इसके जल की फॉहरें 300 मीटर दूर तक पहुच जाती हैं जो एक मनोरम द्रिश्य होता है आईए अब हम चलते हैं थामरी कुन्ड की उर बेटुलिधार स्कीन पॉइंट से 3 किलो मीटर का साधारण सीधा साधा ट्रेक करने के उपरांत आप समुद दल से 9100 फीट की उचाई परिश्थित थामरी कुन्ड पहुंचते हैं जो स्थानिय निवाशियों के लिए पवित्र योंग आध्यात्मिक आस्त्रा का स्रोत है लोगों में ऐसा विश्वास है कि इस सरोवर के जल को छूना भी नहीं है आपने हमारे जैनल को अंतदख देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद यदि आप जैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और शुकिजेगा और हाँ लाइक और सेयर तो बनता ही है ताकि इस वोईश्य में भी पूरी मेरत के साथ आपके पास नहीं वीडियों देखाए सकता हो जाए है